हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है संदीप कुमार, आप देख रहे हैं techspr. गाइस, इस वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं कुछ इस तरीके का ऐप, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये Playit का क्लोन है। Playit ऐप जिन लोगों ने यूज किया है उनको पता चल गया होगा कि इसका मेन फीचर क्या होने वाला है। जिन लोगों को नहीं पता है मैं उनको बता दूं कि ये वीडियो स्ट्रीमिंग के लिए यूज होने वाला है, वेबसाइट टू ऐप। इसके बारे में डिटेल में हम जानेंगे। और अगर आप लोग चाहते हैं कि इस कंप्लीट प्रोजेक्ट को हमारी टीम बना करके आपको दे, तो आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा, आप व्हाट्सएप पे उनसे चैट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन, कुछ इसमें से रिमूव कराना है या फिर कुछ फीचर को आपको ऐड कराना है, तो वो भी सर्विस अवेलेबल है, वो भी आप करा सकते हैं। लेकिन इसके अकॉर्डिंग आपकी कुछ कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी, तो आप एक बार चैट करके तब आपको पता चलेगा कि एक्चुअल कॉस्ट आपके प्रोजेक्ट की क्या रहेगी अगर आप उसमें कुछ भी कस्टमाइजेशन कराते हैं। तो पहले हम लोग ऐप का डेमो देख लेते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ऐसी वेबसाइट भी इसके साथ क्रिएट हम लोग करेंगे। तो जैसे आप वेबसाइट पे जाते हैं और उसके बाद में आप किसी भी मूवी को प्ले करने की कोशिश करते हैं, तो आपको दो बटन दिखाई देते हैं, एक प्ले नाउ का, एक डाउनलोड नाउ का। आप किसी भी बटन पे जब क्लिक करेंगे तो ये रिडायरेक्ट कर देगा आपके ऐप में, आपके ऐप में जाकर के वीडियो वो प्ले हो जाएगी। अगर आपके विजिटर के अगर आपके विजिटर के फ़ोन में ऐप पहले से इंस्टॉल्ड है तो, अगर मान लीजिए आपके विजिटर के फ़ोन में ऐप इंस्टॉल्ड नहीं है तो उसके लिए प्ले स्टोर पे रिडायरेक्ट करेगा, क्योंकि हम लोग इस ऐप को प्ले स्टोर पे डालने वाले हैं और वहां से कोई भी यूजर डाउनलोड कर सकता है उसको, उसके बाद में प्ले करेगा तो डायरेक्ट ऐप के अंदर जाकर के प्ले हो जाएगी। और इसमें आपके एडमॉब के एड्स रन होते हैं, कोई भी आप कॉपीराइट कंटेंट भी स्ट्रीम कर सकते हैं। ये एक बाईपास आप बोल सकते हैं कॉपीराइट कंटेंट से बचने का, ताकि आपका प्ले स्टोर से ऐप रिमूव नहीं हो और सेकंड आपका एडमॉब भी ब्लॉक नहीं हो। तो चलिए, आप लोगों ने डेमो तो देख लिया, अब इसको हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसकी वेबसाइट का सेटअप करेंगे, तो उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी होस्टिंग और डोमेन की। डोमेन आप गोडैडी से परचेज कर सकते हैं। होस्टिंग के लिए आपको जियो होस्टर पे जाना पड़ेगा, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे जा सकते हैं जियो होस्टर। जैसे आप जियो होस्टर डॉट कॉम सर्च करेंगे आपके सामने वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। तो ये वेबसाइट है जियो होस्टर की, और इस पे जाकर के आप लोगों को अपने हिसाब से पैकेज को सेलेक्ट कर लेना है। ये आपके शेयर्ड होस्टिंग के हैं। अगर आप शुरुआत कर रहे हैं जस्ट नाउ, आपके कोई भी यूजर एकदम से नहीं आने वाले हैं, तो आप इसमें बेसिक प्लान है उसका भी यूज कर सकते हैं। वैसे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप अपने डेवलपमेंट के तुरंत बाद इसको लॉन्च करने वाले हैं तो आप बिजनेस प्लान के साथ जाइए, ये आपके लिए बेटर रहेगा। आप बीपीएस भी इसमें चूज कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको लगता है कि आपके यूजर बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, कहीं पर आपकी ऑडियंस है और आप प्रमोशन करेंगे तो बहुत ज़्यादा बल्क में यूजर्स आपके आ जाएंगे विजिटर्स, तो आप लोग यहाँ पर पीपीएस का यूज कर सकते हैं। इसमें आपको फास्ट स्पीड मिल जाती है, आप कंटेंट बहुत ज़्यादा जल्दी प्ले होगा, उसमें बिल्कुल भी बफरिंग नहीं होगी। तो इसमें से आप अपने हिसाब से कोई भी प्लान को चूज कर सकते हैं।
उसके बाद में आप लोगों को सिंपल इस पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करके इसको परचेज कर लेना है। मैं आपको जियो Hotstar रिकमेंड इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इसको हम बहुत पहले से यूज कर रहे हैं और इसको अच्छी तरह से एक्सप्लोर कर लिया है और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप इस पे कोई भी प्रॉब्लम को फेस नहीं करेंगे, मोस्टली ये रहता है। और इनका सबसे ज़्यादा बेस्ट फीचर ये है कि आपको ये व्हाट्सएप सपोर्ट देते हैं। अगर होस्टिंग की तरफ से कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं और विद इन फिफ्टीन मिनट आपके पास में उसका रिप्लाई आ जाएगा। तो ये बाकी होस्टिंग प्रोवाइडर से सबसे बेस्ट तरीका है, बाकी दूसरे में घंटों तक वेट करना पड़ता है। तो आप इसका यूज कर सकते हैं, आप इसको परचेज कर सकते हैं। और उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप हमारा आता है कि होस्टिंग और डोमेन को आपको कनेक्ट करना है। अगर आप लोगों को नहीं पता कि किस तरीके से होस्टिंग और डोमेन को कनेक्ट करते हैं तो इस पे ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसको देख करके होस्टिंग और डोमेन को कनेक्ट कर सकते हैं। तो अब मैं मान के चलता हूं कि आप लोगों ने होस्टिंग और डोमेन को कनेक्ट कर लिया है। अब आप रेडी हैं ऐप को बनाने के लिए। अब आप लोगों को चाहिए source code file. Source code file आपको मिलेगी techspr डॉट इन पर। जैसे आप सर्च करते हैं techspr डॉट इन, आप इस तरीके की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे और इसको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में आप लोग यहाँ से डायरेक्ट एंड्रॉयड पे क्लिक करके भी पहुंच सकते हैं, या फिर आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऐप लाइक Playit. तो ये Playit का क्लोन है, तो Playit आप इसको यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। होस्टिंग आप इसकी देख सकते हैं। अब इसको जैसे ही आप ऐड टू बास्केट करते हैं, ऐड टू बास्केट करने के बाद में आपको जाना है अपने कार्ट पर, ये कार्ट में ऐड हो जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर अगर कोई कूपन है techspr की तरफ से तो आप इसको यहाँ पर रिडीम कर सकते हैं। कूपन्स मैं आप लोगों को बता दूं, हमारे Telegram चैनल पे आपको शेयर किए जाते हैं, तो आप Telegram चैनल को जाकर के ज्वाइन जरूर से कर लीजिए, ताकि कोई भी डील अगर आती है तो आप लोग वहां से उसका लाभ उठा सकते हैं। यहाँ पर आप अपना कूपन डाल के अप्लाई कूपन के क्लिक करेंगे तो आप लोगों के लिए यहाँ पर जो भी डिस्काउंट रहेगा वो यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद में आपको प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक कर देना है। इसको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है अगर आपने अकाउंट पहले से क्रिएट किया हुआ है। अगर नहीं क्रिएट किया है तो आप साइन अप पे क्लिक करके अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेता हूँ। आप लोग जैसे लॉगिन करेंगे या फिर रजिस्टर करेंगे उसके बाद में आप लोगों को इस पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा। आपको इसे स्क्रॉल करना है। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर दो ऑप्शन दिखेंगे, एक विदाउट सेटअप का, एक आपको विद सेटअप का। अगर आप विदाउट सेटअप चूज करते हैं तो आप लोगों के लिए ओनली कोड फाइल इसमें मिलेगी, source code फाइल, और आपको इस वीडियो को देख करके आपको पूरा सेटअप करना है, अपना ऐप क्रिएट करना है। अगर आप विद सेटअप चूज करते हैं तो आप लोगों के लिए कंप्लीट ऐप मिलेगा। कंप्लीट ऐप यानी कि वेबसाइट और ऐप दोनों को क्रिएट करके हमारी डेवलपमेंट टीम आपको प्रोवाइड करवाएगी। आप लोगों को कुछ नहीं करना, सिंपल पेमेंट करने के बाद में आप लोगों के लिए एक टाइम दिया जाएगा, विद इन टाइम आपको प्रोजेक्ट कंप्लीट करके आपको हैंडओवर किया जाएगा।
सिंपल आप लोग यहाँ पर अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं विद सेटअप या फिर विदाउट सेटअप। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर एक पेमेंट गेटवे को चूज करना पड़ेगा। एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, अभी यहाँ पर इसकी कॉस्टिंग ये फोर थाउजेंड है विद सेटअप की। मे भी हो सकता है कि इसका चार्ज आगे बढ़ जाए, तो अगर आप लोगों के लिए ये फोर थाउजेंड दिख रहा है यहाँ पर, तो आप इसका लाभ उठा सकते हैं और ऑर्डर कर सकते हैं जल्द से जल्द। आपको यहाँ पर सिंपल पे नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप पे नाउ पे क्लिक करेंगे, आप लोगों के लिए हमारा पेमेंट पेज ओपन होके आ जाएगा। आपको वहां पर पेमेंट करना है और आपको एक फाइल मिलेगी जो कि जिप फाइल होगी, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। अभी मैं यहाँ पर पेमेंट नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास में कोड फाइल है, तो अभी मैं यहाँ से इसको कट कर देता हूँ। अब आपके पास में एक जिप फाइल डाउनलोड होकर के आ जाएगी, जिसमें कि आपको दो फोल्डर दिखेंगे। एक आपको दिखेगा एंड्रॉयड का, एक आपको दिखेगा वेबसाइट का। अब वेबसाइट के फोल्डर का यूज हम अभी करने वाले हैं, जो एंड्रॉयड फोल्डर है उसका यूज हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर वेबसाइट का सेटअप ओनली करने वाले हैं। तो आप लोगों के लिए अपनी होस्टिंग का जो सी पैनल है उसको ओपन कर लेना है। मैं अभी अपने होस्टिंग के सी पैनल को ओपन कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे आ चुका हूँ अपने सी पैनल पे। उसके बाद में आपको इसे स्क्रॉल करना है। सिंपल आपको यहाँ पर फाइल मैनेजर पे जाना है। जैसे ही आप फाइल मैनेजर पे जाएंगे उसके बाद में आपको public underscore H T M L पे जाना है। अगर आप जियो होस्टर से परचेज करते हैं अपनी होस्टिंग को, जैसे जैसे मैं स्टेप यहाँ पर कर रहा हूँ वही आपको फॉलो करना है। आप लोगों के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप किसी दूसरे होस्टिंग प्रोवाइडर से परचेज करते हैं तो मे भी हो सकता है कि आप लोगों के लिए प्रॉब्लम आए। तो आप लोगों को यहाँ पर जाना है और सिंपल यहाँ पे जाकर के आपको अपलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप अपलोड पे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पर अपनी फाइल को सेलेक्ट कर लेना है जहाँ पर भी आपकी फाइल रखी हुई है। यहाँ पर आप लोगों के लिए अगर फोल्डर है तो उसको जिप फाइल बना लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों के लिए जिप फाइल अपलोड करनी रहती है। तो सिंपल आप जैसे राइट क्लिक करेंगे इस पे, उसके बाद में आपको सेंड टू पे क्लिक करके कंप्रेस कर लेना है और यहाँ पर आपकी जिप फाइल रेडी हो जाएगी। और जिप फाइल को यहाँ पर आप सेलेक्ट करके सिंपल अपलोड पे क्लिक करेंगे और ये यहाँ पर आपकी फाइल अपलोड होना शुरू हो जाएगी। आपकी इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करता है कि इसमें कितना टाइम लगेगा अपलोड होने में। तो अभी हम फाइल को अपलोड हो जाने देते हैं। हमारी फाइल अपलोड हो चुकी है। अब हम इसको यहाँ पर बैक पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आपको वेबसाइट डॉट जिप फाइल दिख रही होगी। अब हम इसे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करके इसको सिंपल एक्सट्रैक्ट कर लीजिए public underscore H T M L folder के अंदर।
आप इसको यहाँ पे क्लोज कर दीजिए और यहाँ पर हमारी जो फाइल थी एक्सट्रैक्ट होके आ चुकी है। हमारी वेबसाइट का सारा code public underscore H T M L folder के अंदर आ चुका है। अब हम लोग इसका सेटअप करेंगे। अब आप लोगों को न्यू विंडो ओपन करना है, उसके अंदर अपनी डोमेन को सर्च करना है। जैसे आप डोमेन को सर्च करेंगे आपको यहाँ पर Playit का जो इंस्टॉलेशन पेज है वो आपके सामने आ जाएगा। अब आप लोगों को यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमें डेटाबेस की कुछ डिटेल्स लगेंगी, तो हम लोग पहले डेटाबेस क्रिएट कर लेते हैं। अब आप लोगों को आ जाना है अपने फिर से सी पैनल पर और यहाँ पर आने के बाद में आपको इसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा माई एस क्यू एल डेटाबेस, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने डेटाबेस का नेम दे देना है, तो मैं यहाँ पर techspr दे देता हूँ। उसके बाद क्रिएट डेटाबेस पे क्लिक करना है, उसको गो टू बैक कीजिए। उसके बाद में आपको इसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर हम अपना यूजर क्रिएट कर लेते हैं, वो भी मैं techspr नाम से कर लेता हूँ, आप कोई भी नाम रख सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को एक पासवर्ड टाइप करना पड़ेगा, टाइप कर सकते हैं यहाँ पर, आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। आपको पासवर्ड को ध्यान में रखना है क्योंकि इसका यूज अभी आगे होगा, तो आपको क्रिएट यूजर पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको गो बैक पे क्लिक करना है, फिर स्क्रॉल करके आपको डेटाबेस और जो आपने यूजर क्रिएट किया दोनों को कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको ऐड यूजर टू डेटाबेस करना है। आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए अपने यूजर को और अपने डेटाबेस को। मैंने एक ही यूजर यहाँ पे क्रिएट किया है और एक ही डेटाबेस क्रिएट किया है, तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गए हैं और मैं यहाँ पर ऐड पे क्लिक करता हूँ तो ये ऐड हो चुके हैं। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर ऑल प्रिविलेजेस को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप यहाँ पे मेक चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। हमारा डेटाबेस सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अब हम डेटाबेस की जो डिटेल्स हैं उसको वहाँ पे फिल कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे डेटाबेस का पासवर्ड है वो दे देता हूँ। फिर से आ जाना है आपको अपने डेटाबेस वाले पेज पे और यहाँ पर आप लोगों को अपने यूजर और डेटाबेस नेम को कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट करना है। तो यहाँ पर हमारा यूजर और डेटाबेस नेम सेम ही है, तो मैं एक को कॉपी कर लेता हूँ और दोनों जगह पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर आप लोगों को लोकल होस्ट टाइप करना है। सेकंड स्टेप में आपको यहाँ पर अपनी कुछ पर्सनल डिटेल्स डालनी है, नेम आपको डालना है, तो मैं यहाँ पे एडमिन एडमिन डाल देता हूँ। आप जो भी डालना चाहें डाल सकते हैं अपना name, first name, last name. उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर ईमेल डालनी है अपनी, तो मैं यहाँ पे techspr डाल देता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को एक पासवर्ड डालना है, पासवर्ड आप डाल दीजिए। उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर डालना पड़ेगा, आपको परचेज कोड मिलेगा, जहाँ पर आपने जो जिप फाइल डाउनलोड की होगी वहीं पे आपको एक टेक्स्ट फाइल मिलेगी, उसके अंदर आपको परचेज कोड मिलेगा। वो परचेज कोड आप लोगों को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करना है। उसके बाद में आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है।
वेबसाइट हमारी सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम यहाँ पर विजिट योर होम पेज पे क्लिक करेंगे तो हमारी वेबसाइट का होम पेज ओपन होके आ जाएगा। तो ये हमारी वेबसाइट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। अब हम यहाँ पर अपना एडमिन पैनल देख लेते हैं कि एडमिन पैनल किस तरीके का है, उसमें क्या क्या फीचर्स हैं। तो इसको यहाँ पर आपको स्लैश एडमिन टाइप करना है और यहाँ पर आपका एडमिन लॉगिन के लिए बोले, यहाँ पर आपको वो आईडी पासवर्ड देने हैं जो वेबसाइट को क्रिएट करते समय डाले थे। और ये यहाँ पर लॉगिन होके आ चुका है। इसमें बहुत सारे फीचर्स हम लोगों को देखने के लिए मिलते हैं। अब एक एक फीचर को हम एक्सप्लोर इसमें नहीं करेंगे, क्योंकि अगर एक ही फीचर को एक्सप्लोर करने लग गए तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इसमें जो मेन फीचर्स हैं वो हम लोग एक्सप्लोर करेंगे। आप लोग यहाँ से अपनी वीडियो को ऐड कर सकते हैं, मूवी को ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर अपनी वेब सीरीज को ऐड कर सकते हैं आप। तो जब भी आप अपनी वेबसाइट को बनाएं, एडमिन पैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें ताकि आप लोगों के लिए अच्छे से समझ में आ पाए कि किस तरीके से आपको इसमें कंटेंट ऐड करना है एंड बाकी फीचर्स को किस तरीके से आपको कंट्रोल करना है। तो ये हमारी वेबसाइट तो यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है, इंस्टॉल हो चुकी है। अभी आप लोगों को एक मूवी ऐड करके दिखा देते हैं। आपको जाना है यहाँ पर न्यू ऐड मूवी पे, तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आप अपनी डिटेल्स को मैनुअली फिल कर सकते हैं, थंबनेल्स और यहाँ पर अपना पोस्टर लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर इंपोर्ट करने वाला हूँ टीएमडीबी से, आप भी इंपोर्ट कर सकते हैं अगर आप कोई मूवी यहाँ पर पब्लिश कर रहे हैं जो कि टीएमडीबी पे पहले से है। तो यहाँ पर आप लोगों को टीएमडीबी की आईडी डालनी है। टीएमडीबी की आईडी आपको कहाँ से मिलेगी मैं आपको बता देता हूँ। आपको ब्राउजर में जाना है और वहाँ पर आपको सर्च करना है मूवी का नेम। उसके आगे आपको टीएमडीबी लिख देना है। उसके बाद आप उसको ओपन कीजिए और ये आपको टीएमडीबी की आईडी दिख जाएगी ब्राउजर में उसके। तो उसको यहाँ से कॉपी कर लेना है और आपको आ जाना है अपने एडमिन पैनल में। उसके बाद में आपको इसे यहाँ पे पेस्ट कर देना है और फैच पे क्लिक कर देना है सिंपल। उसके बाद यहाँ पे सारी डिटेल्स मूवी की फैच होके आ जाएंगी जिसकी आपने आईडी डाल के फैच किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी डिटेल्स आ चुकी है, आपको कुछ भी यहाँ पर मैनुअली फिल नहीं करना है। उसके बाद में आप लोगों को सिंपल यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पर आप लोगों के लिए लेवल देना है, जो भी आप लेवल शो करना चाहते हैं। मान लीजिए अपने ऐप का नेम आप दे सकते हैं या फिर जो मूवी आप ऐड कर रहे हैं उसका नाम दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर techspr दे देता हूँ। उसके बाद में आप लोगों के लिए ऑर्डर सेलेक्ट करना है, किस ऑर्डर में आप अपनी वेबसाइट पर इस मूवी को शो करना चाहते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर सोर्स सेलेक्ट करना है। यहाँ पर M P four U R L पहले से सेलेक्टेड है, आप इसे बदल के कुछ और भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आपका अमेजन एस थ्री पर कंटेंट पड़ा हुआ है तो वहाँ से भी आप कर सकते हैं। M P four U R L है वो भी आप लगा सकते हैं। कई सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको डायरेक्ट अपलोड का भी मिल जाता है कि मान लीजिए आपके पीसी में कोई मूवी या फिर कोई भी वीडियो पड़ी हुई है, आप उसे अपलोड करना चाहते हैं अपने सर्वर पे, तो आप यहाँ से उसे सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट करके आप इसे यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल यहाँ पर एक छोटी सी वीडियो को ले लेता हूँ और मैंने इसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में आप लोगों को ऐड पे क्लिक कर देना सिंपल।
जैसे आप ऐड पे क्लिक कर देंगे ये वीडियो अपलोड होना शुरू हो जाएगी। थोड़ी देर में ये अपलोड हो जाएगी, ये डिपेंड करता है आपकी इंटरनेट स्पीड पर। और यहाँ पर हमारी वीडियो सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। अब आप लोगों के लिए यहाँ पे फिर से बैक आ जाना है और यहाँ पर आपको दिख जाएगी जो भी वीडियो आपने ऐड की है, मूवी ऐड की है, वो यहाँ पे आपको दिख जाएगी। आप यहाँ पे ऐड वीडियो पे क्लिक करके न्यू मूवी भी ऐड कर सकते हैं, सिंपल इसी तरीके से। अब हम एक बार अपनी वेबसाइट को विजिट करके देख लेते हैं कि हमारी वेबसाइट किस तरीके की दिख रही है, ये जो मूवी हमने ऐड की है वो किस तरीके से यहाँ पर शो हो रही है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी जो मूवी है इस तरीके से शो हो रही है। अभी हम इसको और डेकोरेट करेंगे। अभी यहाँ पर हम स्लाइडर इनेबल करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर हम और मूवीज़ को भी ऐड करेंगे। तो पहले मैं मूवीज़ को ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद हम स्लाइडर को इनेबल करेंगे तो अच्छा दिखेगा। यहाँ पर हमने इतनी सारी मूवीज़ को ऐड कर लिया है। इसी तरीके से हमने कुछ वेब सीरीज को भी ऐड कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑल सीरीज में जाके सिंपल जिस तरीके से मूवी ऐड करते हैं वैसे वेब सीरीज ऐड करते हैं। अब हम वेबसाइट पे जाके देखते हैं कि हमारी वेबसाइट का लुक किस तरीके से दिख रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारी वेबसाइट कुछ इस तरीके की दिख रही है। अब हम यहाँ पर एक स्लाइडर इनेबल कर देते हैं ताकि ये अच्छा लुक आ जाए वेबसाइट का। मैं फिर से जाता हूँ अपने एडमिन पैनल पे और आपको जाना है यहाँ पर स्लाइडर पर। मैं यहाँ पर स्लाइडर पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद में आपको स्लाइडर सेटिंग में जाना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे डिसेबल दिखेगा, इसे इनेबल करना है। अब आप इनेबल किस तरीके का करना चाहते हैं, एक क्यूबिक फॉर्म में भी आता है, कई सारे इसके टाइप हैं। एक आपको इमेज स्लाइडर भी दिखेगा, लेटेस्ट मूवी और लेटेस्ट टीवी चैनल्स का। तो मैं लेटेस्ट मूवीज़ का यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। आप यहाँ पर इसकी डायमेंशंस दे सकते हैं कि किस तरीके की डायमेंशंस आपको रखनी है। तो मैं सिंपल इसको जो डिफ़ॉल्ट है वही रहने देता हूँ और मैं यहाँ पर सिंपल सेव चेंजेस पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं सेव चेंजेस पे क्लिक करूँगा उसके बाद मैं वेबसाइट पे आता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ। जैसे आप रिफ्रेश करेंगे, रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा स्लाइडर इनेबल हो चुका है। आप इसे स्क्रॉल कीजिए। अब हमारी वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिख रही है। अब हम एक बार इस पर क्लिक करके देख लेते हैं जो मूवी है जी हम जो मूवीज हमने ऐड की है उनको एक बार क्लिक करके देख लेते हैं। आप जैसे इस पर ओवर करेंगे यहाँ पर ट्रेलर चलना शुरू हो जाएगा, अगर यूट्यूब पर उसका ट्रेलर होगा तो। जैसा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ट्रेलर को आप प्ले कर सकते हैं। मैं सिंपल इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करूंगा आपको यहाँ पर दो बटन दिखाई देंगे, एक प्ले नाउ का बटन और एक डाउनलोड नाउ का बटन। जैसे आप अपने मोबाइल के अंदर ओपन करेंगे वेबसाइट को और आप क्लिक करेंगे प्ले नाउ पर, तो आपकी जो मूवीज़ है वो आपके ऐप के अंदर जाकर के प्ले होने लगेगी ऑटोमेटिकली। अगर ऐप इंस्टॉल्ड है आपके फ़ोन में पहले से, अगर ऐप आपके फ़ोन में इंस्टॉल्ड नहीं है तो ये आपको प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट करेगा और वहाँ से डाउनलोड होने के बाद भी मूवी प्ले होने लगेगी।
तो यहाँ पर हमारी वेबसाइट का काम तो हो जाता है कंप्लीट। अब हमारी वेबसाइट फुल तरीके से रेडी है। तो अभी के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अपने ऐप को तैयार करेंगे और उस ऐप को हम अपनी वेबसाइट से कनेक्ट करेंगे ताकि हमारी जो वेबसाइट पे जितना भी कंटेंट पड़ा है वो हमारे ऐप के अंदर प्ले होने लगे। प्ले नाउ या डाउनलोड नाउ पर क्लिक करने के बाद। अगर आप लोगों के लिए वीडियो पसंद आई है तो वीडियो के लिए लाइक कर दीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इस वेबसाइट एंड ऐप को कम्प्लीटली हमारी टीम से बनवाना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया होगा व्हाट्सएप पर, आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और उनका जो भी चार्जेस रहता है वो चार्जेस आपको बता दिया जाएगा। उस हिसाब से आपकी वेबसाइट को और ऐप को विद इन टाइम जो आपको टाइम दिया जाएगा उस टाइम के अंदर कंप्लीट करके आपको दे दिया जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, एक बार जरूर से चेक कर लेना। अगर वीडियो आप लोगों के लिए पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप लोगों के लिए कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं Telegram चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उस पर हमारी जितनी भी डील्स हैं आती रहती हैं, ताकि आप लोगों से कोई भी डील मिस ना हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।